सभी छात्रों को मेरा वंदे मातरम। कक्षा नौ, हिंदी, इकाई बारह, रानी इकाई का आज हम अभ्यास करेंगे, जिनकी लेखिका है महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा जो इस इकाई की लेखिका है, उन्हें पशु पक्षियों से गहरा लगाव था। तो उन्होंने इस इकाई में अपने जीवन में बनी घटना का निरूपण किया है। यूँ कि उन्हें पशु पक्षियों से गहरा लगाव था तो इस कथा में, इस इकाई में उन्होंने अपनी घोड़ी के बारे में लिखा है। तो हम इस इकाई को विस्तार से उसका अभ्यास करेंगे। रियासत होने के कारण इंदौर में शानदार घोड़ों और सवारों का आधिक्य था। आधिक्य यानी अधिकता। रियासत होने यानी एक राज्य, छोटा सा राज्य होने के कारण इंदौर में शानदार घोड़ा, घोड़े अनेक जात के अनेक प्रकार के घोड़े थे और घोड़े सवारों की अधिकता इंदौर में थी। इसके अतिरिक्त हम अंग्रेज़ों के बच्चों को छोटे टट्टुओं या सफ़ेद गधों, जिसकी जाति के संबंध में रामा ने हमारे ज्ञानवर्धक किया था। ज्ञानवर्धन करना यानी ज्ञान बढ़ाना। रियासत होने थी इसलिए घोड़े, घोड़ा ज़्यादा थे, लेकिन अंग्रेज़ों के बच्चे, तब अंग्रेज़ों का राज था। महादेवी वर्मा जब छोटी थी तब अंग्रेज़ों का राज हमारे भारत देश में था, तो अंग्रेज़ों के छोटे बच्चों वो टट्टू यानी घोड़े की एक, जब घोड़ा छोटा होता है तो उसे टट्टू बुलाते हैं, यानी घोड़े की एक प्रजाति जिसे टट्टू कहा जाता है। तो टट्टू या सफ़ेद गधों पे, या उस छोटे से टट्टुओं को सफ़ेद गधा भी कहते थे महादेवी वर्मा। उनको किसने बताया था? तो रामा ने। उनके यहाँ एक नौकर था रामा, जिसने उन्हें बताया था कि उसे सफ़ेद गधा भी कहा जाता है। पर घूमते दिखते थे, यानी बड़े लोगों के पास बड़े घोड़े होते थे अंग्रेज़ों में, अंग्रेज़ों के पास, और अंग्रेज़ों के बच्चे छोटे टट्टों पर सवारी करते थे। रामा की कहानियों में तो राजा अपराधियों को गधे पर चढ़ाकर देश निकाला देता था। जब रामा हमें, यानी रामा महादेवी वर्मा को कहानियाँ सुनाते थे, उनके भाई बहनों को कहानियाँ सुनाते थे, तब वो कहते थे कि पुराने समय में जब राजा अपराधियों को अपराधियों को देश निकाला देते थे, तब उनको गधे पर बिठाते थे। इन, इन्हें गधों पर बैठकर प्रसन्नता से घूमते देखकर विश्वास करना कठिन था।
कि इन्हें दंड मिला है। लेकिन जब अंग्रेज़ों के बच्चे गधे पर बैठकर प्रसन्नता से घूमते, तब उसे देख, उन लोगों को देखकर उनको विश्वास नहीं होता था कि इन्हें सचमुच दंड ही मिला मिला है, क्योंकि बच्चे तो टट्टू पर बैठ के खुश हो जाते थे। रामा के पास हमारी जिज्ञासा जिज्ञासा यानी जानने की इच्छा का समाधान था। समाधान यानी हल था। रामा के पास महादेवी वर्मा और उसके भाई बहन की जिज्ञासा का समाधान था, हल था। इन्हें विलायत में गधे पर बैठकर बैठने का दंड देकर भारत भेजा गया था। रामा कहता है कि वो विलायत विलायत यानी इंग्लैंड में रहते हैं, परदेश में रहते हैं, इंग्लैंड में रहते थे तो उन्हें दंड दिया गया है, गधे पर बैठ के बैठने का दंड दिया गया है, इसीलिए वो वहाँ से इंग्लैंड से भारत देश भेजा गया, उन्होंने गधे पर इंग्लैंड से भारत देश भेजा गया है, क्योंकि वहाँ यह वाहन नहीं है, क्योंकि वहाँ गधे वाहन नहीं है। आगे, एक दिन हम तीनों ने बाबूजी को मौखिक स्मृति पत्र मेमारंद, मौखिक स्मृति पत्र यानी जुबानी स्मृति पत्र यानी याद दिलाया। उन्होंने अपने पिताजी को याद दिलाया, लेखिका और उनके भाई बहनों ने क्या याद दिलाया? तो के स्मृति पत्र दिया कि हमारे पास छोटा घोड़ा न रहना अन्याय की बात है, यानी हमारे पास छोटा घोड़ा तो होना ही चाहिए। यदि अन्य बच्चों को घोड़े पर बैठने का अधिकार है तो हमें भी वह अधिकार मिलना चाहिए। महादेवी वर्मा और उनके भाई बहनों ने उनके पिताजी को याद दिलाया कि उनके साथ अन्याय हो रहा है, उन्हें भी एक छोटा सा घोड़ा चाहिए, मिलना ही चाहिए। बाबूजी ने हँसते हुए पूछा, सफ़ेद टट्टू पर बैठोगे? तब उनके पिताजी ने हँसते हुए कहा कि टट्टू पर बैठोगे? तुम कहो तुम कहो के साथ ठेलम ठाल के उपरांत मैंने अगुआ होकर गंभीर मुद्रा में उत्तर दिया, सफ़ेद टट्टू तो गधा होता है। उनके पिताजी ने कहा कि टट्टू पर बैठोगे? तब उनके भाई बहन एक दूसरे को तुम कहो तुमको कहकर ठेलम ठेल करने लगे, यानी भीड़ भाड़ धक्का मुक्की करने लगे। तब महादेवी वर्मा ने आगे बढ़कर कहा, उत्तर दिया कि सफ़ेद टट्टू तो गधा होता है जिस पर बैठकर सजा दी जाती है। गधे पर क्यों बैठा जाता है? जब राजा सजा देता है इसलिए बैठे जाते बैठा जाता है गधे पर। इसलिए महादेवी वर्मा ने कहा कि तत्तू तो गधा होता है और उस उन पर बैठना वो तो सजा के पात्र लोग होते हैं, उसे ही बैठे बै, बैठाते हैं। पता नहीं हमारे ज्ञान के वज्रास्त्र स्रोत रामा को बाबूजी ने दाता या नहीं। वज, वजस्त्र, वजस्त्रोत यानी सदा बहने वाला प्रवाह, जो रामा जो था उन्होंने ही महादेवी वर्मा को बताया था कि टट्टू गधा होता है, इसलिए महादेवी वर्मा कहती है कि पता नहीं हमें कि बाद में रामा को बाबूजी ने डांटा होगा, परंतु कुछ दिन बाद हमने देखा कि छोटा सा चॉकलेटी रंग का टट्टू आँगन में पश्चिम वाले बरामदे में बांधा गया है। लेकिन थोड़े दिन बाद महादेवी वर्मा के पिताजी ने एक चॉकलेटी रंग का टट्टू लाकर उसे आँगन में बाँध दिया, बरामदे में बाँध दिया। बरामदा तो घोड़े बांधने के लिए बनाया ही नहीं गया था, अतः बाहर से टट्टू को लाने के लिए दीवार में एक नया दरवाज़ा लगाया गया। बरामदा घोड़ा बांधने के लिए नहीं था, अतः घोड़ा आया, टट्टू आया, इसलिए दीवार में एक नया दरवाज़ा लगाया गया और उसकी मालिश करने तथा खाने पीने घूमने आदि की उसकी देखरेख के लिए छुट्टन नाम का साइस रखा गया और घोड़े की मालिश करने के लिए, खाने पीने के लिए, देखरेख रखने के लिए एक साइस यानी घोड़े की देखभाल करने वाला छुट्टन नाम का एक साइस रखा गया, यानी घोड़े की देखभाल करने के लिए एक आदमी को रख लिया गया। अब तो हम उस छोटे से टट्टू से बहुत प्रभावित और आतंकित हुए। आतंकित यानी भयभीत, प्रभावित भी हुए और भयभीत भी हुए। हमारे तथा हमारे अन्य साथी जीवों के लिए न मकान में कोई परिवर्तन हुआ, न कोई विशेष नौकर रखा गया। महादेव वर्मा और उनके साथी जीव यानी उनके घर पे जो बिल्ली थी और कुतिया थी, नेवला था और कुतिया जो थी, उनके लिए न तो कोई मकान में परिवर्तन हुआ था, न ही विशेष नौकर रखा गया था। लेकिन इस टट्टू के लिए तो नौकर भी रखा गया। रामा को तो नौकर कहा नहीं जा सकता, क्योंकि वह तो डांटने फटकारने के अतिरिक्त हमारे कान भी खींचता था और हमारी खिड़की तक दरवाजे में परिवर्तित नहीं हो सकी, जिससे हम रोजी और निक्की के साथ कूदने के कष्ट से मुक्त हो सकते। रामा को तो नौकर नहीं कहा जा सकता था, क्योंकि वो डांटता था, फटकारता था और उनके कान भी खींचता था। लेकिन महादेवी वर्मा की के घर में खिड़की तक खिड़की तक दरवाजे में भी कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ था। जब रोजी और निक्की, रोजी यानी रानी के घर एक नेवला था जिसे रोजी कहते थे, निक्की था और रोजी यानी उनके घर में एक कुतिया थी जिसे वो रोजी कह के बुलाते थे। तो वो जब आए थे तब भी कोई परिवर्तन नहीं आया था। बाबूजी से यह सुनकर भी कि वह टट्टू हमारी सवारी के लिए आया है, लेकिन बाबूजी ने यह कहा कि यह तुम्हारी सव, सब, तुम लोगों की ही सवारी के लिए है, फिर भी वो इससे भयभीत हो गए थे। हम सब चार पाँच दिन उससे रुष्ट और अप्रसन्न ही घूमते रहे। जब घोड़ी आई, टट्टू आया, तब घर में बरामदे में परिवर्तन आया। तो सब लोग घोड़ी से नाराज़ हो गए, क्योंकि जब रोजी और निक्की आए थे तब भी परिवर्तन नहीं हुआ था, ना ही महादेव वर्मा और उनके भाइयों के लिए कुछ परिवर्तन हुआ। इसलिए सब सब चार, सब लोग चार पाँच दिनों तक टट्टू से जो घोड़ी लाए गए थी उससे रुष्ट और अप्रसन्न होने, रुष्ट और अप्रसन्न होकर घूमते रहे। परंतु अंत में उसने हमारी मित्रता प्राप्त कर ही ली। लेकिन चार पाँच दिनों के बाद वो घोड़ी, वो महादेवी वर्मा और उनके भाई बहनों की मित्र हो ही गई। रामा से उसका नाम पूछने पर ज्ञात हुआ कि उसे ताज रानी कहकर पुकारा जाता है। रामा को पूछा कि इस घोड़ी का नाम क्या है, तो रामा ने कहा कि उसे ताज रानी कहते हैं। ताजमहल का चित्र हमने देखा था और रामा और कल्लू को माँ की सभी कहानियों में रानी के सुख दुख की गाथा सुनते सुनते हम उसके प्रति बड़ी सदय हो गए थे। सदय यानी दयालु हो गए थे। ताजमहल का चित्र तो महादेव वर्मा ने देखा ही था, लेकिन रामा और कल्लू को माँ की सभी कहानियों में, यानी रामा जो कहानियाँ सुना रहा था उसमें सभी कहानियों में रानी के सुख दुख की गाथा यानी बातचीत, कहानी, सुख दुख की कहानी सुनते सुनते उनको रानी के प्रति सदय यानी दयालु भाव हो गया था। इसलिए वो रानी जो ताज रानी थी इसके प्रति भी दयालु हो गए। ताजमहल जैसे भवन की रानी होने पर भी यह वहाँ से कहानी की रानी की तरह निकाल दी गई है। यह कल्पना करते ही हमारे सारी ईर्ष्या और सारा रोष करुणा से पिघल गया और हम उसे और अधिक आराम देने के लिए के उपाय सोचने लगे। ताजमहल जैसा भवन होने के बावजूद भी ताज रानी को वहाँ से निकाल दिया गया, इसलिए सभी को जो महादेव वर्मा को ईर्ष्या हो रही थी, सब लोगों को ईर्ष्या हो रही थी रानी से, वो सारा रोष, वो सारी ईर्ष्या प्रेम में बदल गया और वो सब पिघल गए और रानी को आराम देने का उपाय सोचने लगे।
वह इतनी सुंदर थी कि अब तक उसकी छवि आँखों में बसी जैसी है। वो घोड़ी रानी इतनी सुंदर थी कि आज भी उन, उसकी छवि उनकी आँखों में दिखाई देती है। हल्का चॉकलेटी चमकदार रंग जिस पर दृष्टि फिसल जाती थी। उनका रंग, जो रानी का रंग था वो चॉकलेटी था, जिसे देखकर उन लोगों की दृष्टि फिसल जाती थी, ऐसा वो कहती है। खड़े छोटे कानों के बीच में माथे पर झूलता अयाल का गुच्छा, बड़ी काली स्वच्छ और पारदर्शी जैसी आँखें। लेखिका कहती है कि माथे पर झूलता अयाल, अलाई यानी अयाल यानी घोड़े के गर्दन पर के बाल का गुच्छा और बली बड़ी काली स्वच्छ और पारदर्शी जैसी उसके आँखें, लाल नथुने जिन्हें फूला फूला कर चारों ओर की गंध लेती रहती थी। उजले दांत और लाल जीभ की झलक देती हुई गुलाबी ओठों वाले लंबा मुँह जो लोहा चबाते रहने पर भी सत विकसित नहीं होता था। तो यहाँ पे उसकी अंगों की, रानी के अंगों की तारीफें की गई है और उनकी आँख, मुँह, नाक के बारे में बात की गई है। ऊंचाई के अनुपात से पीठ के चौड़ाई अधिक है। उसकी ऊंचाई के अनुपात से उसकी पीठ ज़्यादा चौड़ी है। सुडौल, मजबूत पैर और सघन पूंछ जो सुडौल, मजबूत पैरों और सघन पूंछ जो मक्खियाँ उड़ाने के क्रम में मोरछल मोरछल यानी मोर की पूंछ जैसा बना, मोर की पूंछ जैसा बना झाड़ू के समान उठती गिरती रहती थी। रानी जो थी उसके पैर मजबूत थे और सघन पूंछ थी, पूंछ बड़ी थी, इसलिए वो हवा में अपनी पूंछ को उठाती गिरती रखती थी। उस समय यह सब समझने की बुद्धि नहीं थी, परंतु इतनी दीर्घकाल के उपरांत भी स्मृति पट पर वे रेखाएँ ऐसे उभर आती है जैसे किसी अदृश्य स्याही से लिखी अक्सर अग्नि के ताप के ताप से प्रत्यक्ष होने लगती है। यह सब जो हुआ था वो मैं जब छोटी थी तब हुआ था, महादेवी वर्मा के थे, लेकिन आज भी मैं जब याद करती हूँ तो वो मेरे, वो दृश्य मेरी आँखों के सामने आ जाता है, ऐसा महादेवी वर्मा कह रही है। महादेवी वर्मा आगे कहते हैं कि हम बार बार सोचते सोचते हैं कि वह कुछ और छोटी क्यों न हुई? वो कुछ और छोटी यानी छोटी ही क्यों नहीं रही? होती तो हम रोजी और निक्की के समान उसे भी अपने कमरे में रख लेते। महादेवी वर्मा कहती है कि वो जो रानी थी वो और छोटी होती तो हम रोजी और निक्की की तरह उसे भी घर में अपने कमरे में रखते। रानी को अपने कमरे में ले जाना संभव नहीं था। रानी को, महादेवी वर्मा को अपने कमरे में रानी को ले जाना संभव नहीं लगता था। अतः अस्तबल बना अस्तबल बना हुआ बरामदा ही हमारा, हमारी अराजकता का कार्यालय था। अराजकता यानी अव्यवस्था का कार्यालय अब जहाँ रानी रहती थी, वो जगह ही थी। बरामदा घोड़े बांधने के लिए तो बना नहीं था, अतः उसकी दीवार में एक खुली अलमारी और कई आते ताक थे। बरामदा जो था, वो घोड़े बांधने के लिए नहीं बना बना था, इसलिए उसमें उसकी दीवार में खुली अलमारी और आते ताक भी थे, यानी अलमारियाँ थी। उन्हीं में हमारे हमारे स्वेच्छया स्वेच्छया यानी अपनी इच्छा से विस्थापित विस्थापित यानी अपने स्थान से हटाया हुआ और शरणार्थी खिलौने का परिवार स्थापित होने लगा। यानी उनके खिलौने जो वो नहीं खेलते थे, वो इसी जगह पे रखने लगे थे। रानी की गर्दन में झूल झूल कर उसके कान और अयाल में फूल खोस खोस कर और उसको बिस्कुट, मिठाई आदि खिला खिला कर थोड़े ही दिनों में हमने उससे ऐसी मैत्री कर ली कि हमें न देखने पर वह अस्थिर होकर पैर पटकने और हिनहिनाने लगती थी। रानी की गर्दन में सब बच्चे झूलते रहते थे। उसके कान और अयाल के, अयाल में फूल खोजते रहते थे। उसके, उसे बिस्कुट, मिठाई आदि खिला खिला कर उसके साथ मित्र बन गए। और जब वो लोग महादेव वर्मा और उसका परि, उसके भाई बहन जब नहीं दिखाई देते थे, तब रानी उनको ढूंढती रहती थी और अपने पैर पटकती रहती थी और हिनहिनाती हिनहिनाती थी। फिर हमारी घुड़सवारी का कार्यक्रम आरंभ हुआ। फिर सब बच्चों को घोड़े सवारी का कार्यक्रम यानी रानी पर एक बारी बारी से सब बैठते थे। मेरे और बहन, मेरी और बहन के लिए सामान्य छोटी पर सुंदर जीन खरीदी गई और भाई के लिए चमड़े के घरे वाली ऐसी जीन बनाई गई जिससे संतुलन खोने पर भी गिरने का भय नहीं था।
महादेव वर्मा उनकी बहन के लिए एक सामान्य छोटी पर सुंदर जीन बनाई गई, जो घोड़े पर रखी जाती और उस पर बैठा जाता है था और उनके भाई के लिए चमड़े की घेरे वाली जीन बनाई गई, जो जब संतुलन खो बैठे कोई तो भी उस पर से वो नीचे नहीं गिरता, ऐसी जीन बनाई गई थी। बाहर के चबूतरे पर खड़े होकर हम बारी बारी से रानी पर आरूढ़ होते और छुत्तन के साथ, छुत्तन साथ दौड़ता हुआ हमें घुमाता। बाहर जो चबूतरा था, वहाँ सब खड़े होके बारी बारी से रानी पर आरूढ़ आरूढ़ होना यानी सवार होते थे और छुत्तन रानी के साथ दौड़ता था और उनको रानी को भी दौड़ाता था और सब घूमते थे। सवेरे भाई बहन बहन घूमते और स्कूल से लौटने पर तीसरा पहर या संध्या समय मेरे साथ यह कार्यक्रम दोहराया जाता। सवेरे भाई बहन घूमते और स्कूल से लौटने पर महादेवी वर्मा तीसरा प्रहर शाम को या संध्या समय समय पे रानी पर सवार होती थी। परंतु ऐसी सवारी हमारी विद्रोही प्रकृति कैसे संतुष्ट हो सकती थी? पर ऐसी सवारी से हमारी विद्रोही प्रकृति यानी हमारा स्वभाव कैसे संतुष्ट होता? यानी उनको लगता कि हम बारी बारी से उसकी सवारी करते ही रहे, ऐसा लगता था उन लोगों को। अस्तबल में रानी की गर्दन में झूलकर तथा स्टूल पर के, स्टूल के सहारे उसकी पीठ पर चढ़कर भी हमें संतोष न होता था। यानी स्टूल पर चढ़कर जब बरामदे में, अस्तबल में रानी को बांधा जाता था, तब उनकी गर्दन पर झूलते थे और स्टूल लेकर उसकी पीठ पर बैठते थे बैठते थे, तब भी उन्हें संतोष नहीं मिलता था। अंत में एक छुट्टी के दिन दोपहर में सब के सो जाने पर हम रानी को खोलकर बाहर ले आए। छुट्टी का दिन था, दोपहर में सब सो रहे थे, तब रानी को उन्होंने अस्तबल से खोलकर बाहर ले आए। चबूतरे पर खड़े होकर उसकी नंगी पीठ पर सवारी करने की बारी बारी से अपनी अधूरी शिक्षा की पूरी परीक्षा लेने लगे और सब बारी बारी से रानी की नंगी पीठ पर बैठने लगे। यह स्वाभाविक ही था कि ताज रानी हमारी ताज रानी हमारी अराजक प्रवृत्तियों से प्रभावित हो जाती थी। वास्तव में बालकों में चेतना के विभिन्न स्तरों का बोध न होकर सामान्य चेतना का ही बोध रहता था। बारी बारी से सब आते थे, उस पर सवारियाँ करते थे। क्यों? क्योंकि उन लोगों को संतोष नहीं होता था। एक बार बिठाने पर भी संतोष नहीं होता था, इसलिए बारी बारी से सब लोग उस पर बैठते रहते थे। अतः उनके लिए पशु पक्षी वनस्पति सब एक परिवार के ही हो जाते थे। तो उन बच्चों के लिए पशु पक्षी और वनस्पति सब एक परिवार के ही हो गए थे।
निक्की रानी की पूंछ से झूलने लगता लगता था। नेवला जो था वो रानी की पूंछ से झूलने लगता था। रोजी इच्छा अनुसार उसकी गर्दन पर उछल कर चढ़ती और नीचे कूदती थी। जो कुतिया थी, रोजी जो थी, वो उसकी गर्दन पर चढ़ती थी और नीचे कूदती थी। और हम सब उसकी पीठ पर ऐसे गर्व से बैठते थे मानो मयूर सिंहासन पर आसन हो। मयूर सिंहासन यानी मोर के आकार का सिंहासन उस पर बैठे हो, ऐसा सब बच्चों को लगता था। आगे, रानी हम सबकी शक्ति और दुर्बलता जानती थी। उसकी नंगी पीठ पर अयाल पकड़कर बैठने वालों को वह दुलकी चाल से इधर उधर घुमाकर संतुष्ट कर देती थी। उसके ऊपर जब बैठते थे वो तो रानी इधर उधर जाकर उन लोगों को संतुष्ट भी कर, दुलकी यानी धीमी चाल कर संतुष्ट भी कर लेती थी। परंतु एक बार मेरे बैठ जाने पर भाई ने अपने हाथ में पतली संती उसके पैरों में मार दी। संती यानी लकड़ी जो उसके भाई के हाथ में थी। जब महादेवी वर्मा रानी पर बैठी तो उसने संती रानी के पैरों में मार दी। चोट लगने लगने की तो संभावना ही नहीं थी, परंतु इससे न जाने उसके स्वाभिमान को आहत हो गया या कोई दुखद स्मृति उभर आई। संती मारी तो वो स्वाभिमान अपना खो बैठी या दुखी होकर पुरानी यादें उसके मन में आ गई, यह नहीं पता चला, पर वो वेग से भागी, मानो सड़क, पेड़, नदी, नाले सब उसके पकड़ से उसकी उसे पकड़ बाँध रखने का संकल्प किए हो, संकल्प किए हो। यानी वो जोर से रानी भागने लगी। जैसे ही महादेवी वर्मा के भाई ने उसके पैर में संती मारी तो रानी जोर से भागने लगी। कुछ दूर मैंने अपने आप को उसे उड़न खटोले पर संभाला, परंतु गिरना तो निश्चित था। थोड़ी देर तक तो महादेवी वर्मा ने अपने आप को संभाला, लेकिन गिरना तो निश्चित ही था। वो जानती थी कि मैं गिरने तो वाली ही हूँ। मेरे गिरते ही रानी मानो अतीत से वर्तमान में लौट आई। जब महादेव वर्मा रानी के पीठ पर से गिर गई तो रानी भी जो अतीत में, जो भूतकाल में गई थी मानो सोच में, वो फिर से वर्तमान में लौट आई हो ऐसा लगा। और इस प्रकार निश्चल खड़ी रह, रह गई कि जैसे पश्चाताप की प्रस्तर प्रतिमा हो। प्रस्तर प्रतिमा यानी पत्थर की मूर्ति हो। रानी को भी दुख हुआ ऐसा बच्चों को लगा। साथियों की चीख पुकार से सब दौड़े आए। सब लोग जो सो रहे थे वो उसके भाई बहन ने चीखने शुरू किया तो सब दौड़ के वहाँ आ गए। फिर बहुत दिनों तक मुझे बिछाने में पड़ा रहना पड़ा।
और बहुत दिनों तक महादेव वर्मा को बिछाने पर, यानी अपनी जगह जहाँ पर वो सोती थी, वहाँ पे ही पड़े रहना पड़ा। स्वच्छ होकर, स्वस्थ होकर रानी के पास जाने पर वह ऐसी करुण पश्चाताप भरी दृष्टि से मुझे देखती, हिनहिनाने लगी कि मेरे आँसू आ गए। पश्चाताप से, पछतावे से जब ठीक होकर महादेव वर्मा रानी के पास गई तो रानी पछतावे से उनकी तरफ़ देखकर हिनहिनाने लगी तो उसे देखकर महादेव वर्मा के आँखों में आँसू आ गए। एक बार भाई के जन्मदिन जन्मदिन पर नानी ने उसके लिए सोने के कड़े भेजे। उनके भाई महादेव वर्मा के भाई का जन्मदिन था तो उनकी नानी यानी उनकी माता की माता ने उसके लिए सोने के कड़े भेजे थे। सामान्यतः हम कोई भी नया कपड़ा, वो सब कोई भी नया कपड़ा या आभूषण पहनकर रानी को दिखाने अवश्य जाते थे। महादेव वर्मा और उसके भाई बहन जो थे वो कुछ भी कुछ नया पहनते थे या कुछ आभूषण पहनते थे तो वो पहनकर रानी को दिखाने अवश्य जाते थे। सुंदर छोटे छोटे शेर मुँह वाले कड़े पहनकर भाई भी रानी को दिखाने गया और न जाने किन प्रेरणाओं से वह दोनों कड़े उतारकर रानी के खड़े सतर्क कानों में वलय की तरह पहना आया। वो दिखाने तो गया शेर के मुँह वाले दो सोने के कड़े, लेकिन उसे क्या हुआ कि उसने दोनों सोने के कड़े उतार दिए और रानी के खड़े कानों पर वलय यानी कंकड़ छल्ला की तरह पहना दिए। फिर हम सब खेल में करों की बात भूल गए। सब बच्चे खेल में करे की बात तो भूल ही गए। संजय समय भाई के करे रहित हाथ देखकर जब माँ ने पूछा पूछताछ की, तब खोज आरंभ हुई कि कहाँ कि कहीं भी करों का पता नहीं चला। शाम को जब उसकी माँ ने उसके भाई के हाथों में देखा कि सोने के करे नहीं है और पूछताछ की, तब जाके पता चला कि करे उसके पास नहीं और सब लोग ढूँढने, उस करों को ढूँढने लग गए। रानी अपने कान को खुरों से खोदती और हिनहिनाती रही। रानी को पता था कि करे कहाँ है, इसलिए वो हिनहिनाती रही। अंत में बाबूजी का ध्यान उसकी ओर गया। अंत में बाबूजी यानी महादेव वर्मा के पिताजी का ध्यान रानी की ओर गया। उन्होंने मिट्टी हटाने का आदेश दिया। जहाँ रानी बांधी गई थी वहाँ से मिट्टी हटाने का आदेश दिया। किसी ने कुछ गहरा गड्ढा खोदकर दोनों कड़े गाड़ दिए थे। जो दो कड़े थे वो किसी ने गहरा गड्ढा कर कर उसमें डाल दिए थे। दंड तो किसी को नहीं मिला, परंतु रानी सारे घर के हृदय में स्थान पा गई। और रानी ने ये सब देखा था कि किसी ने उस सोने के कड़े को मिट्टी में डाल दिया था, गद्दे में डाल दिया था। किसी को दंड तो नहीं मिला, जब कड़े मिले तो किसी को दंड तो नहीं मिला, परंतु रानी सारे घर के हृदय में स्थान पा गई, यानी रानी से सब प्रेम ज़्यादा करने लगे। एक घटना अपनी अपनी विचित्रता में स्मरणीय है। एक सवेरे उठाने पर हमने रानी के पास एक छोटे छोटे से, एक छोटे से घोड़े के बच्चे को देखा। एक दूसरी घटना भी है जो मुझे याद है, महादेव वर्मा कहती है कि एक सवेरे जब हम उठे तब रानी के पास हमने एक छोटे से बच्चे को देखा। यह कहाँ था? कह कह कर हमने रामा को इतना थका दिया कि उसने निरुपाय घोषणा की कि वह नया जीव रानी के पेट में दाना चारा खाकर सो रहा था। उन सबने रामा को पूछा कि ये बच्चा कहाँ था? तो उसने थक हार कर कह दिया कि जो बच्चा था वो रानी के पेट में था और रानी के पेट में बैठकर दाना चारा खाकर सो रहा था। भाई ने उत्साह से पूछा, और भी है? रामा ने स्वीकृति में सिर हिलाया। तब उसके महादेव वर्मा के भाई ने कहा कि उसके पेट में और भी बच्चे होंगे। तब रामा ने हाँ कहा, स्वीकृति में अपना सर हिलाया यानी हाँ कहा। अब तो हम विस्मित विस्मित यानी चकित भी हुए और क्रोधित भी। वो चकित भी हो गए कि और भी बच्चे उसके पेट में हैं और क्रोधित भी हो गए। ये छोटे से जीव कोई काम धाम नहीं करते और हमको पीठ पर बैठाकर दौड़ने वाली रानी का दाना चारा स्वयं खाकर उसके पेट में लेते रहते थे। उनको क्यों गुस्सा आया? क्योंकि वो छोटा सा जो जीव था वो रानी के पेट में था, वो कुछ काम भी नहीं करता था और ना ही बच्चों को पीठ पर बैठकर घुमाने ले जाता था। पर जो रानी स्वयं दाना पानी खाती थी वो खुद खाकर उसके पेट में सोए रहते थे, इसलिए वो क्रोधित हो गए, बच्चे सारे क्रोधित हो गए। भाई ने कहा, रानी का पेट चीरकर हम कम से कम एक और बच्चा घोड़ा निकाल ले, तब बच्चे घोड़ा पर वे छोटे भाई बहन बैठेंगे और रानी मेरे सिवा सेवा में रहेगी। उसके भाई ने कहा, महादेव वर्मा के भाई ने कहा कि रानी के पेट को चीरकर कम से कम एक और बच्चा घोड़े का निकाल ले, तब बच्चे घोड़े पर वे छोटे भाई बहन को, बच्चे घोड़े पर छोटे भाई बहन को बिठाएँगे, बिठाएगा उसका भाई और रानी पर वो खुद उनका भाई ही बैठेगा। प्रस्ताव मुझे भी उचित जान पड़ा, पर जब एक दोपहर को वह कहीं से साग काटने का चाकू ले आया, तब मेरे साहस ने जवाब दे दिया। उसके भाई ने जो कहा था वो करके दिखाना चाहता था। तो यह प्रस्ताव महादेव वर्मा को भी अच्छा लगा कि हम दो भाई बहन बहन हैं, वो छोटे बच्चों पर बैठेंगे और रानी उसके बड़े भाई जो था, उसका भाई जो था, उसकी सेवा में होगी। तो एक दोपहर को उसका भाई साग काटने का चाकू ले गया, लेके आ गया।
एक और भी समस्या की ओर हमारा ध्यान गया। और दूसरी भी समस्या उनको दिखाई दी, आखिर में हम रानी का पेट सिएंगे कैसे? जब रानी का पेट काटेंगे तो रानी का पेट सीना भी पड़ेगा, तो हम पेट कैसे सिएंगे? माँ की महीन सी सुई से तो सीना संभव नहीं था। माँ के पास जो कपड़े सीती थी उस छोटी सी सुई से अगर उसका पेट सीने की कोशिश करेंगे तो वो संभव नहीं था। टाट सीने का बड़ा सूजा रामा ने अपनी कोठारी में रखा था। रामा के पास बड़ा सुया था, लेकिन उसने वो अपनी कोठारी में रखा था, जहाँ हमारी पहुँच नहीं थी। कुछ दिन के उपरांत जब रानी का अश्व शिशु कुछ बड़ा होकर दौड़ने लगा, तब हमने हमें न अपना क्रोध स्मरण रहा और न प्रस्ताव। थोड़े दिन बाद जब रानी का जो शिशु जो था, घोड़े का बच्चा जो था, वो बड़ा होकर, थोड़ा बड़ा होकर दौड़ने लगा, तब ना ही महादेव वर्मा और उसके भाई बहनों को उस पर क्रोध आया, ना ही वो प्रस्ताव जो उन्होंने रखा हुआ था कि रानी का पेट काट कर उसमें से बच्चा दूसरा निकालेंगे, वो सब भी वो भूल गए। यहाँ पे हमारी इकाई पूर्ण होती है। तो महादेवी वर्मा ने इस इकाई में अपने बचपन में जो रानी, जो घोड़ी थी, वो महादेवी वर्मा और उनके भाई बहनों के साथ कैसे रहती थी और उनको कैसे लगाव हो गया था, कैसा प्रेम हो गया था, वो बात उन्होंने इसमें कही है। और यह महादेवी वर्मा जी की सहृदयता पाठक का दिल जीत लेती है। यानी यह जो बात जो उन्होंने लिखी थी, लिखी है, वो कोई भी लोग पढ़ेंगे, यह कहानी पढ़ेंगे तो उसके दिल को छू लेगी। यहाँ पे हमें पता चलता है कि महादेवी वर्मा जो है उनको पशु पक्षियों से कितना गहरा लगाव है, जो हमने पाठ के पाठ में इस इकाई में देखा। यहाँ पे हमारी यह इकाई पूर्ण होती है। वंदे मातरम।